हेलो स्टूडेंट, गुड इवनिंग। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study with reading में। स्टूडेंट्स, आप सभी को बता दें कि हमारा टॉपिक चल रहा है सिंधु घाटी से संबंधित महत्वपूर्ण जो प्रश्न बन सकते हैं विभिन्न एग्जामों में, जैसे कि यूपी पुलिस, यूपी टीजीटी, पीजीटी और सभी All State Exam जो होते हैं उनमें आने वाले हिस्ट्री से प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। तो आज इसका दूसरा पार्ट है। जिन्होंने पहला पार्ट नहीं देखा तो प्लीज़ पहला पार्ट जरूर देखें। और आपको बता दें कि यह प्रैक्टिस सेट प्राचीन इतिहास से लेकर मध्य इतिहास और उसके बाद आधुनिक इतिहास तक चलने वाला है। बस आप मेरे साथ बने रहें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। तो चलिए आज के अपने 21वें प्रश्न को देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसकी पूजा हड़प्पा संस्कृति में नहीं होती थी? आपको बताना है कि हड़प्पा संस्कृति में किसकी पूजा नहीं होती थी। आदि रूप शिव की, मातृ देवी की, पीपल की या विष्णु की। तो आपको बताना इनमें से किसकी पूजा नहीं होती थी। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी, विष्णु की पूजा हड़प्पा संस्कृति में नहीं होती थी। अब प्रश्न 22 है, हड़प्पा सभ्यता से पक्की ईंट का साक्ष्य कहाँ से मिला है? जो पक्की ईंट है उसका साक्ष्य कहाँ से मिला है? लोथल से, कालीबंगा से, धौलावीरा से या ऑप्शन डी क्या है, सुरकोटदा से। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कालीबंगा से। तो पक्की ईंट का साक्ष्य कहाँ से मिला है? कालीबंगा से। नेक्स्ट प्रश्न है, एक मुद्रा पर एक व्यक्ति बाघ से लड़ता हुआ अंकित है, यह किस हड़प्पा स्थल से प्राप्त हुआ है? ऑप्शन ए है लोथल से, ऑप्शन बी है राखीगढ़ी से, ऑप्शन सी है मोहनजोदड़ो से, ऑप्शन डी है बनावली से। तो आपको बताना है कि बाघ से लड़ता हुआ व्यक्ति कहाँ मिला है, तो मोहनजोदड़ो से। प्रश्न 24 है, किस हड़प्पा स्थल से मजदूरों के मकानों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? मजदूरों के मकानों के अवशेष किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? लोथल से, हड़प्पा से, रंगपुर से या रोपड़ से। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हड़प्पा। नेक्स्ट प्रश्न है 25, किस हड़प्पा स्थल में नाली के निर्माण में लकड़ी का प्रयोग किया गया था? तो नाली के निर्माण में लकड़ी का प्रयोग किस स्थान से मिला है? रंगपुर से, लोथल से, कालीबंगा से या आलमगीरपुर से। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कालीबंगा से। अब हम नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, किस हड़प्पा से, किस हड़प्पा स्थल से योगी की मूर्ति प्राप्त हुई है? योगी या फिर पूछे साधु की मूर्ति प्राप्त हुई है, तो आपको बताना है किस हड़प्पा स्थल से, मोहनजोदड़ो से, लोथल से, कालीबंगा से या राखीगढ़ी से। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, मोहनजोदड़ो से योगी की मूर्ति प्राप्त हुई है। प्रश्न है कि शैव धर्म का प्रारंभ किस काल से माना जाता है? शैव धर्म का प्रारंभ किस काल से माना जाता है? हड़प्पा से, उत्तर वैदिक से, मौर्य काल से या शुंग कुषाण वंश से। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, शैव धर्म का प्रारंभ कहाँ से माना जाता है? हड़प्पा काल से। निम्नलिखित पशुओं में से कौन सा समूह मोहनजोदड़ो की पशुपति मुद्रा अंकित है?
पशुपति की मुद्रा पर कौन से जानवरों का चित्र अंकित है आपको बताना है। इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, व्याघ्र, हाथी, गैंडा और भैंसा। अब नेक्स्ट प्रश्न है, एक विकसित जल प्रबंधन का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। एक विकसित जल प्रबंधन का साक्ष्य प्राप्त हुआ है कहाँ से? मोहनजोदड़ो से, लोथल से, कालीबंगा से या धौलावीरा से? विकसित जल प्रबंधन, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, धौलावीरा से। नेक्स्ट प्रश्न है थर्टीन थर्टी, एक एक जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? रंगपुर से, लोथल से, कालीबंगा से या मोहनजोदड़ो से? जब खेत की जुताई हो जाती है तो मिट्टी थोड़ी काली हो जाती है, तो इसे याद याद कर लेना कि जुते हुए खेत के प्रमाण कहाँ से मिलते हैं? कालीबंगा से। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते हैं पशुपति की, इंद्र की, ब्रह्मा की या विष्णु की। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते हैं पशुपति की, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट प्रश्न है बत्तीस, निम्न में से कौन सा हड़प्पा स्थल तीन नगरों के तीन नगरों में विभाजित है? तो कौन सा ऐसा हड़प्पा स्थल है जो तीन नगरों में विभाजित है? रंगपुर, लोथल, कालीबंगा या धौलावीरा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, धौलावीरा या हड़प्पा का ऐसा स्थल है जो तीन नगरों में विभाजित था। निम्नलिखित पशुओं में से कौन हड़प्पा की मुहरों में प्राप्त नहीं हुआ है? तो बताएं ऐसा कौन सा जानवर है जो कि हड़प्पा काल के जो वहाँ पे मुहर बनते थे उनमें उनका चित्र नहीं मिला है। तो ऐसा एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन डी, गाय और घोड़ों का मोहरों पे चित्र नहीं मिला है। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का भारत में सबसे बड़ा पुरास्थल है। सिंधु सभ्यता का भारत में सबसे बड़ा पुरास्थल है जो कि वर्तमान भारत में है। पाकिस्तान तो अब अलग हो गया है, तो इसलिए बोल रहा है कि भारत में सबसे बड़ा सिंधु सभ्यता का पुरास्थल है ऑप्शन ए राखी गढ़ी। ठीक, याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सी विशेषता सिंधु घाटी की सभ्यता को विश्व की अन्य समकालीन सभ्यताओं से विशिष्ट बनाती है? ऐसा कौन सा विशेषता है कि जो अन्य सभ्यताओं से भारत की सिंधु घाटी सभ्यता विशिष्ट बनती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा नगरीय नियोजन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट प्रश्न है, मिट्टी की प्राचीन कालीन प्राचीन कालीन दो सौ चौहत्तर मुहरें किस पुरास्थल के उत्खनन से प्राप्त हुआ है? कहाँ से दो सौ चौहत्तर मुहरें प्राप्त हुई हैं, किस स्थल से? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, बसाड़ से। कहाँ से मिला है? बसाड़ से चौहत्तर मोहरें मिली हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हड़प्पा का कौन सा स्थल लोगों का मनका निर्माण करने का प्रमाण देता है? ऐसा कौन सा जगह है जहाँ पे मनके बनाने का निर्माण किया गया था?
मनका कहाँ पे बनता था? बालाकोट में, कोट दीजी में, चन्हूदड़ों में या सतकांगे डोर में। तो सही ऑप्शन हो जाएगा चन्हूदड़ों से मनके बनाने का कारखाना भी मिला है। अधोलिखित में से किस पुरास्थल से मिट्टी के रथ का नमूना प्राप्त हुआ है? मिट्टी के रथ का प्रमाण कहाँ से मिला है? तो आपको बताना है। आपका ऑप्शन है मोहनजोदड़ो, राखीगढ़ी, कालीबंगा या धौलावीरा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी राखीगढ़ी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है थर्टी नाइन, किस हड़प्पा स्थल से एक मानव अस्थि पंजर के निकट एक बकरे का अस्थि पंजर प्राप्त हुआ है? मतलब मानव के अस्थि पंजर के साथ बकरे का भी अस्थि पंजर मिला है। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी मोहनजोदड़ो से। ठीक है, याद रखना। प्रश्न देखते हैं फोर्टी, हड़प्पा संस्कृति के विध्वंस के लिए आर्य आक्रमण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? किसने माना है कि हड़प्पा का जो विनाश हुआ है वह आर्यों के आक्रमण से हुआ है? आपके ऑप्शन इस प्रकार हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B Mortimer Mortimer Wheeler ने। ठीक है, ऐसा माना है। नेक्स्ट प्रश्न है, अधोलिखित में कौन सैंधव पुरास्थल महानगर माना जाता है? सैंधव पुरास्थल महानगर माना जाता है रंगपुर, रोपण, कालीबंगा या राखीगढ़ी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी राखीगढ़ी। आज का बयालीसवां प्रश्न देखते हैं। पूर्ण विकसित हड़प्पा सभ्यता लगभग कितनी शताब्दियों तक जीवित रही? हड़प्पा स्थल कैसा स्थल था? यह पूर्ण विकसित था। ठीक है, यह शहरी व्यवस्था थी। तो यह लगभग कितने शताब्दियों तक जीवित रहा? चार, पाँच, सात या तीन? तो इसका सही जवाब हो जाएगा यह पाँच शताब्दियों तक जीवित रहा। नेक्स्ट है कि हड़प्पा कालीन नगरों में कौन शासन करता था? पुरोहित राजा, व्यापारियों का अल्पतंत्र या राजा, शासन व्यवस्था अज्ञात नहीं है। तो हड़प्पा कालीन में कौन शासन करता था? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। यहाँ पे शासन व्यवस्था अज्ञात है। नेक्स्ट प्रश्न है फोर्टी फोर, स्वास्तिक चिन्ह का उदय किस काल में हुआ था? स्वास्तिक चिन्ह का उदय किस काल में हुआ था? सिंधु काल में, वैदिक काल में, संगम काल में या शैव काल में? आपको आपका सही जवाब चूज करना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वास्तिक चिन्ह का उदय कहाँ से माना जाता है? सिंधु काल से। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? हड़प्पा के लोग तांबा आयात करते थे खेतड़ी से। हड़प्पा सभ्यता का नगर तट लोथल है। सबसे बड़ा हड़प्पा स्थल मोहनजोदड़ो है या कालीबंगन का अर्थ है काली मिट्टी के बर्तन। तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन डी, कालीबंगन का अर्थ होता है काली चूड़ी। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, लोथल और चन्हूदड़ो का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था? लोथल और चन्हूदड़ो का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था? जहाज निर्माण, मनका उत्पादन, हथकरघा वस्त्र उद्योग या धातुकर्म उद्योग। तो लोथल और चन्हूदड़ो से क्या मिलता मिला था? मनका बनाने का कारखाना, इसलिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन इनमें से एक सभ्यता ऐसा है जो नहीं था, तो बताएं इनमें से कौन सा सही हो जाएगा? तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन चीन की सभ्यता नहीं थी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है 48, हड़प्पा के लोगों के सामान्य घरेलू बर्तन किससे बने होते थे? हड़प्पा के लोगों के सामान्य घरेलू बर्तन किससे बने होते थे? पत्थर के, चीनी मिट्टी के या मिट्टी के पकाए गए चित्रांकित बर्तन या ताम्र के? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, मिट्टी के पकाए गए चित्रांतरी बर्तन। नेक्स्ट प्रश्न है और लास्ट आज का सेकंड लास्ट है, उपलब्ध प्रमाणों के आधार पर हड़प्पा सभ्यता ने मानव जाति को दो अस्थायी उपहार प्रदान किए थे, वह हैं। हड़प्पा सभ्यता ने मानव को कौन सा दो अस्थायी उपहार दिया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा गेहूं और कपास की खेती। आज का लास्ट प्रश्न है, कौन सी धातु सिंधुवासियों को ज्ञात नहीं थी? सिंधुवासी सिंधुवासियों को इनमें से कौन सी धातु ज्ञात नहीं थी? सोना, चांदी, तांबा या लोहा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, लोहा। लोहा जो है सिंधुवासियों को ज्ञात नहीं था। इस प्रकार हमने 30 क्वेश्चन आज सॉल्व कर लिए हैं, कल 20 क्वेश्चन किए थे, टोटल हमने पाँच पचास प्रश्नों का संग्रह कंप्लीट कर लिया है। धीरे धीरे करके हम 20 से 25 सीरीज में पूरा प्राचीन इतिहास समाप्त कर लेंगे, फिर उसके बाद मिडिएवल में चलेंगे और मिडिएवल के बाद आधुनिक यानी मॉडर्न हिस्ट्री में आ जाएंगे। तो हमारे साथ बने रहें कल के लिए। आज सभी को प्यारा सा जय हिंद, जय भारत।